केवल 32 सेकेंड में अभजीत मुहर्द उसी में प्रधान मंत्री जी को रखनी होगी इट अयोध्या में सिख रही राम मंदिर के निर्माड के लिए भोमी पूजिन संपन होगा इसके लिए आगामी पांच अगस्त की तारीक तै हुई है मानेनी प्रधान मंदिर नरेंद मुदी जी इस भब्य मंदिर के लिए पहले ही टरकर इसका सेलानियाश करेंगे और फिर उनके हाथों से वह हितियास बन जाएगा जो हर देई स्वासी के लिए गौरपोड होगा इस मंदिर के लिए कई सालों से रामभक्त प्रतिच्छा कर रहे थे कि कब मंदिर का सिलानियाश हो और भब्य मंदिर का निर्माण सुरू हो सके अब ये इंतजार खत्म होने जा रहा है पांच अगस्त को देश्ट के वरिष्ट लोगों की मौजुदभी में राम मंदिर के लिए भूम पूजन संपन्न होगा मंदिर के सिलानियाश की एक खास बादा है अशल में पांच अगस्त के दिन दोपहर 12 बचकर 15 मिनट और 15 सेकेंड के बाद 32 सेकेंड के लिए अभिजीत मौज सुरू हो रहा है और इसी 32 सेकेंड के अंदर पदारमंत्री जी को भूम पूजन की पहली ही रखनी होगी कासी के जाने माने जियोतिसा चार गणेश शुर सास्त्री द्रबिड ने भूमी पूजन के लिए मोहूर्त के लिए पूरी कुंडली बनाई है उनके साथ और भी कई गढ़मान जियोतिस्यों ने इस कुंडली को बना कर पूर्ण किया है अब इस मोहूर्त के अनुसार सभी पांच अगस्त के दिन ट्रस्ट के अध्यच महादनेति गुपालदा सोयम अपनी तरफ से 40 किलोग्राम चान्दी की इट प्रधार मंदरी जी को सोपेंगे और मोहुरत का कारे संपन्न होगा इसके बाद सोमनात मंदिर का निर्माड करने वाले सोम पूरा समूह द्वारा राम प्रधार मंदरी जी को सब लोगों ने मिलकर आमंदरीत किया है कि वह आये और पांच अगस्त को जो है बतिस सेकेंड के मोहुरत के दवरान जो है उसे इट को रखें और वहाँ पे भूम पूजन दो के साथ साथ में वहाँ भवेंद्र निर्माड संपन्न हो शुरू हो और अच्छे से जिससे संपन्न हो सकी कारें इसलिए सुब मोहुरत की उस घबेला में ही जो है इट रखी जाए वहाँ पर ऐसे सब लोगों का माना तो इसी तमाम जानकारियों खबरों के लिए लेटेस्ट न्यूज के चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें